आज हम देखेंगे, आज हमारा फोर्थ वीडियो है और आज हम फोर्थ वीडियो में हम देखेंगे stitch in the time saves nine की स्टोरी। समय रहते संभलने से बड़ी आफत टल जाती है। आपको पता तो होगा, अगर समय रहते हम टल संभल जाते हैं, समय रहते अगर हम संभल जाते हैं तो हम एक बड़ी मुसीबत को हम टाल सकते हैं, उससे हम बच सकते हैं। इसी के रिलेटेड ये कहानी है और मैं आपको इस कहानी के अंदर कई सारे वोकेबलरीज और ग्रामर मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं। The swan and the foolish turtle, हंस और बेवकूफ़ गधा, फूलिश, फूलिश यानी बेवकूफ़, टर्टल कछुआ। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है। A turtle and two swan were good friend. एक टर्टल कछुआ और दो बतख, दो हंस, दो हंस अच्छे दोस्त थे। देखिए दोस्तों, वर आया है, अच्छे दोस्त थे। अगर आ रहा था तो क्या होता, अच्छे दोस्त है, पर यहाँ पर अच्छे दोस्त थे, were good friends. One year there were no rain at all and the ponds dried up. One, one year, एक साल, देर वर नो रेन, बरसात नहीं थी, एंड सारे कुएँ, सारे पॉन्ड्स को हम क्या कहेंगे, पॉन्ड्स को हम कहेंगे तालाब, सूख गए थे। तालाब, सारे तालाब सूख गए थे। There were no rain at all, बिल्कुल बरसात नहीं थी और सारे तालाब सूख गए थे। द टर्टल, टर्टल कछुआ, मेड अ प्लान, ने एक प्लान बनाया, एंड टोल्ड द स्वान्स, और कहा, क्या कहा, हंसों से कहा, हंसों से कहा, प्लीज लुक फॉर अ स्टिक, एक छड़ी को देखिए, छड़ी को देखिए, छड़ी को ढूंढ लाइए। Please look for a stick, I will hang on the centre with my teeth as both of you hold the two side of the stick. Okay, I will hang यानी मैं लटक जाऊँगा बीच में, सेंटर में, बीच में मेरे दांतों से, मेरे दांतों से, with my both of my centre with my teeth, मेरे दांतों से मैं पकड़कर उसको बीच में लटक जाऊँगा। बोथ ऑफ यू होल्ड, दोनों आप उसको होल्ड करना दोनों तरफ से, ऑफ द स्टिक्स, दोनों छड़ी की दोनों तरफ से आप उसको होल्ड करना यानी पकड़ लेना। And ferry me to another place, another pond, और मुझे लेके जाना, ferry me to another pond, ferry me लेके जाना, me to another pond, another pond. The swans, the swans हंसों ने कहा, सेड कहा, you have to keep your mouth shut all the time, आपको, तुमको, आपको अपना मुँह हमेशा बंद रखना पड़ेगा, otherwise, otherwise you will crash to the ground, नहीं तो, यहाँ पर नहीं तो तुम क्रैश हो जाओगे, गिर जाओगे, कहाँ पर, ग्राउंड पे, जमीन पर। Okay, when everything was ready, जब सब कुछ तैयार हो गया, तैयार शुरू तैयार हो गया, जब सब कुछ तैयार हो गया, द स्वान्स, हंस, flew off with the turtle, हंस बतख को, कछुए को लेकर उड़े, कछुए को लेकर उड़े।
People who saw this sight exclaimed exclaimed का मतलब दोस्तों होता है कहा कहा। जो लोगों ने पीपल हु सॉ देखा सी यानी देखना सो यानी देखा दिस साइट ये सीन देखा, ये दृश्य देखा, कहा, आश्चर्य से कहा look how clever the swans are देखो हंसे कितने चतुर हैं, हंसे क्लेवर यानी कितने चतुर हैं हंसे। They are carrying a turtle वो एक कछुओं के, कछुए को लेकर जा रहे हैं, कछुए को उठा रहे हैं या लेकर जा रहे हैं। इन ट्राइंग टू रिस्पॉन्ड उसके रिस्पॉन्ड उसका जवाब देते हुए trying to respond that it के कछुए ने ये सुना, कछुए ने ये सुना कि वो किसकी किसकी प्रशंसा कर रहे हैं, हंसों की प्रशंसा कर रहे हैं। पर कछुओं को तो पता था कि ये आइडिया मेरा है तो इसके रिस्पॉन्ड इसके जवाब देने के चक्कर में ट्राइंग टू रिस्पॉन्ड इट ये मेरा आइडिया था। It had been it had been this his idea ये मेरे, उसका आइडिया था। इसके रिस्पॉन्ड के चक्कर में, देने के चक्कर में टर्टल ओपन his माइट कछुए ने अपना मुँह खोला open his mouth open his mouth उसने अपना मुँह खोला and fell to the ground और फेल फॉल और फेल फेल यानी गिर गया गिर गया to the ground and died वो ज़मीन पर गिर गया और मर गया। कैसे मर गया दोस्तों? क्योंकि लोग क्या कह रहे थे कि how clever how clever swans are but हंसे कितने चतुर हैं जो एक कछुओं को लेकर उड़ रहे हैं, पर कछुए ने क्या सोचा, अरे ये तो मेरा आइडिया है, इनको मैं कैसे प्रशंसा लेने दूँ? तो उसको बताने के चक्कर में, उनको जवाब देने के चक्कर में, उसने जवाब देने के चक्कर में अपना मुँह खोला और ज़मीन पर आके गिर गया और उसकी मृत्यु हो गई। तो दोस्तों, हमको इससे क्या सीख मिलती है? इससे हमको सीख मिलती है कि समय रहते समय रहते संभलने ही बड़ी आफत टलती है। हमें मूर्ख नहीं बनना चाहिए। A stitch in a time save nine, इसका मतलब ये समय रहते संभलने से बड़ी आफत टलती है। दोस्तों, मुझे आशा है कि ये आ, story आपको पसंद आई होगी और अगर आपको कुछ इसमें नहीं पसंद आया या कुछ आपको डाउट है तो आप मुझको कमेंट कर सकते हैं। मैं डेफिनेटली कोशिश करूंगा उसका आंसर देने के लिए। धन्यवाद। Thank you very much.